Hello friends, previous video में हमने देखा 3 types of C instructions that is type declaration instruction, arithmetic instruction and control instructions So अब आईए इस video में हम देखते हैं what is need of type declaration instructions So अगर हम computer में store होने वाले data की बात करें तो बहुत सारे types के data हमें store करते हैं जैसे किसी का नाम हो गया, जैसे maths in depth तो M, जो है, फिर उसकार A, T है यह सब characters हैं और set of characters को string कहते हैं जैसे किसी का height हो गया, तो यह integer हो गया जैसे share markets का data हो गया, यह real number हो गया, floats में, fractional में है ना तो अलग-अलग data को store करने का size भी तो अलग-अलग होगा तो आप इसे हम कैसे store करेंगे जैसे example के यहाँ पर तौर पर मैं आपको बताऊँ speed of light क्या है, 3 into 10 is to 8 meter per second है ना, तो इसे कर हम binary में connect करें, तो यह बहुत बड़ा number होगा ठीक, वैसे अगर किसी person का height है, जैसे 2 meter ले लेते height तो इसे हम binary में connect करें तो 1, 0 होगा तो आप देख सकते, speed of light को store करने को ज़्यादा space चाहिए और किसी का height store करने के लिए कम space चाहिए तो जब हम लोग कोई चीज computer में store कराते हैं तो हमें अपने operating system को सबसोले बताना होगा ना कि हम जो store करा रहे हैं, वो कितना size ले सकता है ताकि मेरा operating system उसके requirement के साब से उतना space दे सके इसलिए हम किसी भी variable को जब declare करते हैं तो उसका type बताते हैं कि वो किस type का data store करेगा कि integer store करेगा, float store करेगा, character store करेगा ताकि हमारा operating system उस हिसाब से उसे space दे सके तो इसलिए यहाँ पर हम use करते हैं concept of type declaration जो decide करता है, जो भी हम variable use कर रहे हैं उसका data type क्या है यहनि किस type की data को store करने वाला है तो friends, next video में मैं आपको बताऊंगा वो कौन कौन से data types हैं जिसे हम पूरे course में देखने वाले हैं और कैसे आप various data को जब store कराते हैं तो किस data type का use करेंगे आप तो इसका knowledge बहुत ज़्यादा जरूरी है एक अच्छा program लिखने के लिए So we will see all these concepts in next video Thank you so much